Welcome back to Malviyacadsolution. आज हम बनाने वाले हैं रेडियल पिस्टन पंप का सेकंड पार्ट, जो कि हमने फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो अगर देख सकते हैं उसमें जाके, अगर नहीं देखा है तो। ये उसका सेकंड पार्ट है जिसे प्लंजर कहते हैं। तो चलिए इसका 2D drawing समझ लेते हैं हम। ये है हमारा 2D drawing, जो कि हमने सारे इसके डायमेंशन मेंशन किए हुए हैं। ये दोनों साइड की रेडियस है 12.5 mm, जो कि राउंड में 25 mm होगा, और ये होल है 12.5, मिडल होल है 2 mm, और यहाँ से इसका डायमीटर है 28 mm, जो कि ड्राफ्ट में मैंने एक्सट्रूड किया है वन साइड से 5 डिग्री। इसके डायमीटर है 18 mm, 12 mm होल है, 30 लेंथ। इसका सेक्शन व्यू है ये। दोनों होल का डिस्टेंस 40 mm है। इसकी हाइट 35 और यहाँ से इसकी हाइट है 35। थ्रेड भी यहाँ पे मेंशन किए हुए 22 बाय 1.5 के थ्रेड है। इसकी लेंथ है 20 mm। तो चलिए ड्राइंग को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, राइट प्लेन और सेंटर लाइन, इसमें आप ऐड मिड पॉइंट और फोर कंस्ट्रक्शन करके डायरेक्टली सेंटर लाइन क्रिएट कर सकते हैं। एक सेंटर लाइन और क्रिएट करेंगे, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों। इसकी हाइट रहेगी 35 और इसकी लेंथ रहेगी 40 mm। ओके, अब हमें सर्कल क्रिएट करने हैं।
Select first and hold control key and second, make relation equal. Same this hole, hold control key and select both circle, make relation equal and then okay. अब इनके डायमेंशन हम सेट करेंगे। बिग बड़े वाले सर्कल का डायमीटर रहेगा 25 mm, छोटे वाले का रहेगा 12.5। ओके, लाइन टूल एक्टिवेट करेंगे, मिरर, ये दोनों लाइन सिलेक्ट करने के बाद mirror about this line. Okay, trim entity, tangent relation इनका सेट कर देते हैं। ओके, हमारा स्केच तैयार हो चुका है। तो अब हमें फीचर में जाके एक्सट्रूड बॉस बेस एक्टिवेट करना है। मिड प्लेन, इसकी हाइट रहेगी 35 mm। Select reference plane and select plane, top plane. Top plane का डिस्टेंस रहेगा 18 mm। स्केच सिलेक्ट करेंगे सेंटर रेक्टेंगल, इसकी विड्थ रहेगी 25 mm और हाइट रहेगी इसकी 30 mm।
Feature, extrude boss base. इसका कोई लेंथ डायमेंशन अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ आपको करना है up to next. Okay, plane को हाइड कर देते हैं। फेस को सिलेक्ट करेंगे and then sketch, circle create करेंगे। इसका सर्कल का ओडी रहेगा 18 mm। फीचर में जाके इसको एक्सट्रूड करेंगे 12 mm। इसकी हाइट रहेगी 12 mm। Chamfer 4 mm by 45 degree and select this line and this line. Okay, इसका 2D drawing मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप क्लियरली पूरा ड्राइंग देख सकते हैं। फिर से इस फेस को सिलेक्ट करेंगे and then sketch, circle create करेंगे। इसकी साइज रहेगी 12 mm। यहाँ पर हमें एक कट लगाना है, तो इसके लिए एक्सट्रूड कट, इसकी डीप रहेगी 30 mm। फिर से एक प्लेन सिलेक्ट करेंगे, एक प्लेन दूसरा क्रिएट कर रहे हैं हम, सिलेक्ट टॉप प्लेन, इसकी हाइट रहेगी 25। टॉप प्लेन से इसकी height 25 mm, but this time flip direction, नीचे की साइड में हमें क्रिएट करना है। स्केच, सर्कल, 28 diameter, feature extrude boss base. इसको भी सिंपली करना क्या है, अप टू नेक्स्ट, और इस बार इसको ड्राफ्ट में 5 डिग्री बट आउटवर्ड, नीचे की साइड में हमें डिग्री लगानी है, नीचे वाला भाग बड़ा करना है, तो ये आउटवर्ड करेंगे तो नीचे वाली साइज बड़ी हो जाएगी। प्लान को हाइड कर देंगे। देखिए ऊपर का जो हमने डायमीटर किया था 28 वो इतना ही रहेगा, नीचे से डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा ये ड्राफ्ट इसका 5 डिग्री में। फेस सिलेक्ट करेंगे, create circle 22 diameter, okay, feature and extrude cut, extrude cut not up to blind condition, 25 mm deep, okay, fillet 1 mm, select this line and here, okay, again fillet, this time 3 mm and apply inside, select chamfer 1 mm inside, okay, create hole, circle diameter 2 mm, Feature extrude cut 20 mm. Okay, and now apply here some thread. हम यहाँ पे थ्रेड क्रिएट करेंगे, तो हमको जाना है होल विजार्ड में जाके थ्रेड सिलेक्ट करना है। लोकेशन कहाँ रहेगा, होल कहाँ से, थ्रेड कहाँ से स्टार्ट होंगे, तो हमारा लोकेशन है ये सर्कल। ब्लाइंड कंडीशन थ्रेड कितनी लंबाई में रखने हैं हमें, तो 20 mm। Metric tape 22 by 1.5, cut thread right hand side, offset 2 mm। हम बाहर की साइड में ऑलरेडी पहले से ऑफसेट कर देते हैं ताकि जो भी फर्स्ट थ्रेड हो वो क्लियरली कट होके अंदर तक जाए। अगर आप ऑफसेट नहीं करोगे तो एक थ्रेड जो कट है, एज कटिंग, वो सही नहीं होगी। मेंटेन थ्रेड, ओके। हमारे थ्रेड भी यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं। चैम्फर लगा देते हैं 0.5 सर्कल पे। अभी एक फिलेट और लगा देते हैं 1 mm this edge. Okay, plunger हमारी तैयार हो चुकी है। ये एक्चुअली यहाँ से इस होल से सारा ऑयल यहाँ से ऑयल इनपुट होगा इस प्लंजर के अंदर। यहाँ पे पिस्टन लगेगा, जो पिस्टन ऑयल अंदर खींचेगा, खींच के इस होल से हमने जो प्रीवियस बॉडी बनाई थी मेन बॉडी, उसको सप्लाई करेगा और वो वहाँ से आउटपुट करेगा। वो हम जब असेंबली सेट करेंगे, क्रिएट करेंगे, जब भी सारे पार्ट्स मिलाएंगे तब आपको सही तरीके से पता चल जाएगा कि ये पंप कैसे असेंबल होने वाला है।
अब इसमें अपीयरेंस सेट कर देते हैं हम। तो अपीयरेंस में जाके हमको जाना है मेटल में and then steel. Plunger hardness, hardness चीज़ है इसका मटेरियल, तो इसके लिए हम कास्ट कार्बन स्टील अप्लाई करेंगे। आप डायरेक्टली यहाँ से मटेरियल में भी जाके आप मेटल इसका मटेरियल सेट कर सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्टली यहाँ से ही कर रहे हैं कास्ट कार्बन स्टील। इसके कटआउट कार्बन स्टील में अप्लाई करेंगे हम। तो सिलेक्ट कर लेते हैं जितने भी कटआउट है हमारे। अपीयरेंस में जाके कार्बन स्टील अप्लाई कर देंगे हम। ये वाली फेस और ये फेस, इन दोनों फेस को भी कार्बन स्टील, क्योंकि इसकी फेस बॉडी पे एकदम 0-0 फेस में लगने वाली है, ताकि यहाँ से ऑयल लीकेज नहीं हो। इसके लिए इसकी फिनिशिंग, इसकी फेस भी एकदम फिनिशिंग होनी चाहिए। तो हम इसे सेव कर लेते हैं। वो फर्स्ट वाला पार्ट भी हमने सेव किया था, लेकिन आपने वीडियो ख़त्म होने के बाद सेव किया था, मैंने आपको दिखाया नहीं है। तो देखिए मेन बॉडी मैंने यहाँ पे फर्स्ट पार्ट रखा है क्रिएट करके। तो हम सेकंड पार्ट, हमारा सेकंड पार्ट है प्लंजर। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। Keep watching Malviyacadsolution. Thanks for watching.